हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल बबीता की रसोई में। आज की रेसिपी है मटर टिक्की। चलो फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। मैंने यह मटर लिया है और यहाँ पे मैंने अदरक लिया है कटा हुआ, लहसुन लिया है कटा हुआ, और यहाँ पे मैंने चार हरी मिर्च और ये कच्ची मूंगफली के दाने हैं। इसको हम पीसेंगे। मैं यहाँ इस जार में पीसूँगी। यहाँ पे मूंगफली के दाने और हरी मिर्च, कच्ची मूंगफली है, लहसुन की कलियाँ, अदरक कटी हुई, नमक हम बाद में डालेंगे इसमें। इसे हम अब ग्राइंड कर लेते हैं। मैंने यह मटर को अच्छे से पीस ली हूँ, मटर और मूंगफली। यहाँ पे मैं बाजरे का आटा ले रही हूँ, तीन चम्मच मैंने बाजरे का आटा लिया है। आप चाहें तो कोई सा भी आटा ले सकते हो। यहाँ पे मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ, आधा चम्मच से कम। गरम मसाला आधा चम्मच से ये भी कम है। थोड़ी सी हल्दी, नमक यहाँ स्वाद अनुसार। मैंने नमक नहीं डाला है, अब मैं डाल रही हूँ नमक स्वाद अनुसार। इनको अब हम मिला लेते हैं। मैं यहाँ पे धनिया पत्ता डाल रही हूँ कटा हुआ। मैंने हरी मिर्च पीसते समय डाल दिया था, इसलिए मैं अभी कुछ नहीं डालूँगी अब। आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हो। मैंने यह लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो।
मैंने यहाँ लाल मिर्च पाउडर नहीं डाला है, आप चाहे आप चाहे तो लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हो अपने अकॉर्डिंग से। मैंने यहाँ अच्छे से मिक्स कर ली हूँ मटर को। मैं इसमें तेल डालूँगी सरसों का। तेल को हम चारों ओर फैला लेंगे। तेल गरम हो गया है, इसमें हम डालेंगे। मीडियम लो फ्लेम पे ही पकाएँगे। हम पलटेंगे अब। ऐसा ही हमें पलटना है। मैंने यह सारा पलट दिया है, इसे पकने के लिए छोड़ देते हैं। मैंने यह दोबारा पलट दिया है।
अब हम निकाल लेते हैं। मैंने यह निकाल लिया है। ऐसे ही हम बाकी का बना लेते हैं। मैंने यह पलट दिया है। बहुत ही कम ऑयल से बनती है ये। इसे निकाल लेते हैं। ऐसे ही मैं बाकी का बना लेती हूँ। मैंने यह सारा बना लिया है। अब सर्व करते हैं। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी बनकर तैयार है मटर टिक्की। अगर आप सबको अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। फिर हम मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। Thank you.